नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए जीके की चैलेंजिंग सीरीज का पार्ट नंबर सिक्स लेकर आ गए हैं। फ्रेंड्स याद रखना, इस टेस्ट के अंदर टॉप फोर्टी क्वेश्चंस रखे हैं जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। अगर आप लोग किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं और आप लोग जीके को थोड़ा भी मन से पढ़ते हैं तो आप लोग यहाँ से चालीस में से पच्चीस क्वेश्चंस का आंसर देकर बताइए, तभी मानेंगे कि आप लोग सच्चे मन से और सीरियस होकर तैयारी कर रहे हैं, वरना आप लोग टाइम पास करते हैं, अपने कीमती समय को बर्बाद करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जोड़े ताकि जो भी आपके डाउट हैं साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। और अंत में बताएं कितने क्वेश्चन आपने अटेंड किए, कितने क्वेश्चन आपने सही किए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। तो फ्रेंड्स चलेगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। और याद रखना, एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का वक्त मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। तो फ्रेंड्स चलेगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए मेरा पहला क्वेश्चन है, डीएनए फिंगरप्रिंटिंग केंद्र कहां पर स्थित है? जल्दी से आंसर देंगे, पांच सेकंड का आपको वक्त मिलता है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग केंद्र हैदराबाद में है। जी हाँ फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर, हैदराबाद में है। याद रखना डीएनए फिंगरप्रिंटिंग केंद्र, सी ऑप्शन होगा राइट आंसर। चलेगा देखिए नेक्स्ट, नाथुला दर्रा किस राज्य में है? किस राज्य में बताएंगे जल्दी से नाथुला दर्रा। जी हाँ बिल्कुल फ्रेंड्स, किस राज्य में है? सिक्किम राज्य में है नाथुला दर्रा, यानी बी होगा राइट आंसर यहाँ पर सिक्किम। सिक्किम के राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद, सीएम है प्रेम सिंह तमांग। राजधानी गंगटोक में है। विधानसभा की बत्तीस सीटें हैं, लोकसभा की एक सीट, ये भी आप लोग याद रख लेंगे जी। चलिएगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। भारत में त्रिस्तरीय पंचायती, भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राजतंत्र की सिफारिश किसने की थी? जी हाँ बिल्कुल, किसने की थी? बलवंत राय मेहता ने की थी भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राजतंत्र की सिफारिश। ऑप्शन नंबर ए होगा जी राइट आंसर, बलवंत राय मेहता। देखिए नेक्स्ट है, टांका किन दो धातुओं का मिस, किन दो धातुओं की मिश्र धातु है? टांका किन दो धातुओं की मिश्र धातु है? तो फ्रेंड्स टीन और सीसा की है। किसकी है? टीन और सीसा की, यानी डी होगा राइट आंसर, टीन और सीसा, राइट ऑप्शन नंबर डी होगा जी राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, दक्षिणी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन कब होता है? सबसे लंबा दिन कब होता है पूछा गया, कब, कब होता है? तेईस दिसंबर को होता है। कब होता है? तेईस दिसंबर को होता है दक्षिणी गोलार्ध में वर्ष का सबसे लंबा दिन, यानी बी होगा राइट आंसर, तेईस दिसंबर, याद रख लेंगे आप लोग। चलेगा देखिए नेक्स्ट, निमोनिया में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? कौन सा अंग प्रभावित होता है निमोनिया में? तो ये होता है फेफड़ा। जी हाँ, सी होगा राइट आंसर, फेफड़े प्रभावित होते हैं निमोनिया रोग में। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर, फेफड़ा। देखिए नेक्स्ट, अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में संपन्न विश्व धर्म सभा में भारत के प्रतिनिधि कौन थे? कौन थे? स्वामी विवेकानंद थे। ऑप्शन नंबर बी होगा right answer, Swami Vivekananda B होगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, किस संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है? कौन सा संशोधन? बयालीसवां संशोधन। ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर। बयालीसवें संशोधन के तहत राष्ट्रपति मंत्री परिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है। ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर, बयालीसवां संशोधन। देखिए next question, institute of life science कहाँ स्थित है? बताएंगे फटाफट कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स ये भुवनेश्वर में है। ए होगा right answer Bhubaneswar. Institute of life science कहाँ स्थित है? तो ये भुवनेश्वर में है। ए होगा जी राइट आंसर भुवनेश्वर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बरौनी तेल शोधक कारखाना किस देश के सहयोग से बना? किसके सहयोग से बना बरौनी तेल शोधक कारखाना? किसके सहयोग से बना? सोवियत रूस के सहयोग से बना। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर, सोवियत रूस। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर, सोवियत रूस, याद रख लेंगे, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, बुद्ध के उपदेशों का संकलन किस ग्रंथ में है? बुद्ध के उपदेशों का संकलन किस ग्रंथ में है? तो ये सुत्त पिटक में है, यानी ए होगा राइट आंसर। बुद्ध के उपदेशों का संकलन किस ग्रंथ में है? सुत्त पिटक में है। ए होगा जी राइट आंसर, सुत्त पिटक। देखिएगा नेक्स्ट, चंगेज खान ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? किसके शासनकाल में किया? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है। चंगेज खान ने इल्तुतमिश के शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया। ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर, इल्तुतमिश। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रांतिकारियों की गुप्त संस्था अभिनव भारत को किसने संगठित किया? क्रांतिकारियों की गुप्त संस्था अभिनव भारत को किसने संगठित किया? किसने किया? विनायक दामोदर सावरकर ने किया था। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर, विनायक दामोदर सावरकर। देखिए नेक्स्ट, भारत भारतीयों के लिए यह नारा किसने दिया?
भारत भारतीयों के लिए यह नारा किसने दिया? किसने दिया? आर्य समाज ने दिया, यानी बी होगा जी राइट आंसर, आर्य समाज। भारत भारतीयों के लिए नारा किसने दिया? आर्य समाज ने, बी होगा राइट आंसर। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? दयानंद सरस्वती ने की थी। किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। कब की थी? 1875 में, ठीक है, मुंबई में, याद रखना आप लोग। चलेगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, म्यांमार की सीमा से मिलने वाले भारतीय राज्य कितने हैं? मोस्ट वीआई क्वेश्चन बताएंगे जल्दी से आप लोग, जल्दी से बताएंगे जी आप लोग फटाफट। वेरी गुड फ्रेंड्स, देखिए क्वेश्चन यहाँ दिया हुआ है कि म्यांमार की सीमा से मिलने वाले भारतीय राज्य हैं चार। कितने चार राज्य हैं? ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर। और फ्रेंड्स प्रत्येक टेस्ट में हम आपके लिए होमवर्क के लिए क्वेश्चन छोड़कर जाते हैं, लेकिन आप लोगों में से बहुत ही कम बच्चे हैं जो उस क्वेश्चन का आंसर देते हैं। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, जो भी होमवर्क के लिए क्वेश्चन हो तो उसका आंसर जरूर दें। यहाँ पर भी आपके लिए होमवर्क बताएंगे आप लोग कि म्यांमार की सीमा से मिलने वाले चार भारतीय राज्य कौन कौन से हैं, कौन कौन से हैं, ये आप लोग बताएं कमेंट बॉक्स में, आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज। देखिए नेक्स्ट है, आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? तो यह समवर्ती सूची का। किसका है जी? समवर्ती सूची का है। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर। आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? समवर्ती सूची का है। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किसके प्रयास से हुआ? बताएंगे फटाफट। उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किसके प्रयास से हुआ? दारा शिकोह के प्रयास से हुआ था जी। उपनिषदों का फारसी में अनुवाद हुआ था दारा शिकोह के प्रयास से। ए होगा राइट आंसर, दारा शिकोह। देखिए नेक्स्ट है, 21वीं सदी का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण किस वर्ष देखा गया? 21वीं सदी का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण किस वर्ष देखा गया था? 2009 में देखा गया था, यानी डी होगा राइट आंसर 2009। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट, कोयल कारो विद्युत परियोजना किस राज्य में है? बताएंगे फटाफट किस राज्य में है कोयल कारो विद्युत परियोजना, किस राज्य में है? झारखंड में, यानी सी होगा राइट आंसर झारखंड। झारखंड की सीएम है हेमंत सोरेन, राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू है, राजधानी रांची में है, विधानसभा की बयासी सीटें हैं झारखंड में, लोकसभा की चौदह सीटें हैं। राइट, चलेगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, केनफिना किस बैंक की सहायक संस्था है? केनफिना किस बैंक की सहायक संस्था है? किस बैंक की है? केनरा बैंक की सहायक संस्था है केनफिना, यानी डी होगा right answer Canara bank. Right, देखिएगा नेक्स्ट, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्था कहाँ स्थित है? कहाँ? हैदराबाद में है राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान, यानी ए होगा जी राइट आंसर। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ग्रेशम के नियम का संबंध किससे है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आएँ और अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाएँ। ग्रेशम के नियम का संबंध किससे? मुद्रा के प्रचलन से है, यानी ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर, मुद्रा के प्रचलन से, राइट। देखिए नेक्स्ट, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाते हैं ट्वेंटी नाइन्थ जून को, यानी ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर, ट्वेंटी नाइन्थ जून, याद रखना। देखिए नेक्स्ट है, विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर किस देश में है? विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर किस देश में है? इंडोनेशिया में है, यानी सी होगा राइट आंसर, इंडोनेशिया। ठीक है, देखिएगा नेक्स्ट है, मानव शरीर के किस अंग में यूरिया का निर्माण होता है? मानव शरीर के किस अंग में यूरिया का निर्माण होता है? किस अंग में होता है? यकृत के, यकृत में होता है यूरिया का निर्माण। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर, यकृत। चलेगा, देखिए नेक्स्ट है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को किसने समाप्त किया था? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को किसने समाप्त किया था? किसने किया था? लॉर्ड रिपन ने किया था, यानी ए होगा राइट आंसर लॉर्ड रिपन। ठीक है, ए होगा जी राइट आंसर। देखिए next, my music my life किसकी कृति है? माई म्यूजिक माई लाइफ किसकी कृति है? किसकी? पंडित रविशंकर की है, यानी डी होगा जी right answer, Pandit Ravishankar. My music my life किसकी कृति है? पंडित रविशंकर की है, डी होगा राइट आंसर पंडित रविशंकर। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कितने पाकिस्तान उपन्यास के लेखक कौन है? कितने पाकिस्तान उपन्यास के लेखक कौन है? कौन है? कमलेश्वर हैं। कितने पाकिस्तान उपन्यास के लेखक? ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर कमलेश्वर। देखिए नेक्स्ट है, वर्नाकुलर एक्ट को किनके द्वारा पारित किया गया? किनके द्वारा किया गया? जी हाँ, लॉर्ड लिटन के द्वारा पारित किया गया था vernacular act. Option number B होगा राइट आंसर लॉर्ड लिटन। देखिए नेक्स्ट है, योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? 1950 में, यानी सी होगा जी राइट आंसर, 1950 में की गई थी योजना आयोग की स्थापना। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, भारत के किस शहर में सबसे बड़ा प्राणी उद्यान है? भारत के किस शहर में सबसे बड़ा प्राणी उद्यान है? कोलकाता में है सबसे बड़ा प्राणी उद्यान। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर कोलकाता। देखिए नेक्स्ट, विटामिन ई का केमिकल नेम क्या है? क्या है? टोकोफेरोल है विटामिन ई का केमिकल नेम, राइट। ए होगा जी राइट आंसर। चलेगा देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किसकी कमी के कारण दांतों का क्षरण होने लगता है? किसकी कमी के कारण होने लगता है दांतों का क्षरण? बताएंगे जल्दी से। किसकी कमी के कारण? फ्लोरीन की कमी के कारण, यानी ए होगा जी right answer fluorine, A option होगा राइट आंसर। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ है? बताएंगे फटाफट कहाँ है संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ है? वियना में है। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर वियना। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, आजाद हिंद फौज की स्थापना किस वर्ष की गई? आजाद हिंद फौज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1942 में हुई थी आजाद हिंद फौज की स्थापना। किसके द्वारा? रास बिहारी रास बिहारी बोस के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी होगा जी राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, स्टॉकहोम किस देश की राजधानी है? स्टॉकहोम किस देश की राजधानी है? किस देश की? स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर स्वीडन। ठीक, देखिए नेक्स्ट, बांधवगढ़ राष्ट्रीय प्राणी उद्यान किस राज्य में है जी? बांधवगढ़ राष्ट्रीय प्राणी उद्यान किस राज्य में है? जी हाँ बिल्कुल मध्य प्रदेश में है बांधवगढ़ राष्ट्रीय प्राणी उद्यान, यानी ए होगा राइट आंसर मध्य प्रदेश। चलेगा देखिए नेक्स्ट, थोरियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? थोरियम का पूछा है सबसे बड़ा उत्पादक देश है ब्राजील। कौन है जी? ब्राजील है थोरियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर ब्राजील। देखिए नेक्स्ट है, यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश है कनाडा। कौन है जी? कनाडा है यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश। ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर कनाडा। ठीक है, चलेगा देखिए आज का अंतिम क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किस टाइम जोन को बांटती है? किसको बांटती है? बारहवीं जोन को बांटती है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। ऑप्शन नंबर सी होगा आज राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस। अगर कोई डाउट है फ्रेंड्स शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट्स अगले पार्ट में क्लियर किए जाएंगे। जो लोग पहले बार यहाँ आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे, ताकि जब भी हम कोई क्लास लेकर आए, कोई टेस्ट लेकर आए, सबसे पहले आपके पास एक नोटिफिकेशन पहुंचे और आप लोग स्टार्टिंग से ही टेस्ट दे पाएँ। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।